आपका स्वागत है इस नई ट्रेनिंग वीडियो में। हम बात कर रहे हैं framing और composition के सात नियमों की। आज हम बात करेंगे नियम संख्या पाँच की। मेरा नाम है जिम संजय और देखते रहिए framing और composition के सात नियम। जी हाँ, नियम संख्या पाँच के अनुसार आपके फ्रेम में सबसे ज़्यादा प्रकाशित वस्तु आपका सब्जेक्ट या विषय होना चाहिए। आप देख सकते हैं कि ज़्यादा लाइट मेरे चेहरे पे होने के बावजूद भी एक प्रॉब्लम हमारे सामने है कि मेरी शर्ट बहुत ज़्यादा चमक रही है। जी हाँ, वाइट कलर की शर्ट मैंने पहनी हुई है, उसके ऊपर मेरे से ज़्यादा लाइट दिख रही है। इसका मतलब ये हुआ कि हमने एक बहुत बड़ी गलती की है। हमेशा कैमरा वाइट कलर की तरफ ज़्यादा आकर्षित होता है। उसी तरह आपकी आंखें भी मुझसे ज़्यादा मेरी वाइट शर्ट पे आकर्षित हो रही हैं। आपकी आंखें बार-बार मेरे चेहरे से हटकर मेरी सफ़ेद शर्ट पे जा रही है, क्योंकि इस वक्त सबसे ज़्यादा चमकने वाली चीज़ इस फ्रेम में मेरी वाइट शर्ट है। इसलिए दोस्तों, मैं हमेशा अपने लोगों से कहता हूँ, जो भी मेरे मॉडल होते हैं, कृपया सफ़ेद कलर की शर्ट पहनकर मत आइए, क्योंकि सफ़ेद कलर सारी की सारी लाइट अपने ऊपर ले लेता है और हमारा ध्यान अपने सब्जेक्ट से भटक कर उस वाइट कपड़े की तरफ चला जाता है जिसे इस वक्त मैं पहन रहा हूँ। तो इसको ठीक करने के लिए दोस्तों एक ही रास्ता है कि मैं जल्दी से जाकर अपनी शर्ट बदल कर आऊँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने अपनी शर्ट बदल ली है। अब आपको फ़र्क तो पता लग ही गया होगा कि जब मैंने सफ़ेद शर्ट पहनी थी तो आपकी आंखें मेरी सफ़ेद शर्ट पे थी, लेकिन जैसे ही मैंने अपनी शर्ट का रंग बदला तो आपकी आंखें सीधी मेरे चेहरे पे आ गई। उस वक्त हम क्या करेंगे जब सामने वाला इंसान कहेगा कि मुझे तो सफ़ेद रंग बहुत पसंद है, मैं तो हमेशा सफ़ेद रंग के कपड़े पहनता हूँ, मुझे अगर फ़ोटोग्राफ खिंचवाना है तो केवल सफ़ेद रंग में ही खिंचवाना है। और दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम तब आती है जब हमारे सब्जेक्ट या मॉडल की स्किन सांवली होती है, ऊपर से उसने वाइट कपड़े पहने होते हैं, तो उस वक्त लाइट को अपने सब्जेक्ट पे सबसे ज़्यादा डालना बहुत ही कठिन हो जाता है। दोस्तों, यदि आप ऐसी स्थिति में फंस जाते हैं जहां पे आपके मॉडल का रंग बहुत ही गहरा सांवला है और उसने सफ़ेद रंग के कपड़े पहने हुए हैं, तो आप अपने मॉडल को उस जगह पे शिफ्ट करें जहां पे बैकग्राउंड वाइट हो ऑफ वाइट हो या फिर लाइट ग्रे हो। इससे आपके मॉडल के सफ़ेद कपड़े पीछे की बैकग्राउंड में घुल जाएंगे या फिर ब्लेंड हो जाएंगे। इससे आपके मॉडल का चेहरा निखर कर सामने आएगा। अपने मॉडल को वाइट बैकग्राउंड के आगे खड़ा करने के साथ-साथ आप अपने लाइट सोर्स को मॉडल के नज़दीक भी ला सकते हैं। आपने नोट किया होगा कि मैंने सफ़ेद रंग की शर्ट पहनी है और मेरी बैकग्राउंड एकदम ऑफ वाइट है। इसका एक पर्पस है क्योंकि आपकी आंखें इस वक्त मेरी वाइट शर्ट पे नहीं, मेरे चेहरे पे हैं। दोस्तों, अब थोड़ा सा सीरियस नोट पे, हमारे देश की बदकिस्मती है कि हम समझते हैं कि सांवला रंग खूबसूरत नहीं होता, केवल गोरा रंग ही खूबसूरत होता है। ये सरासर गलत है, मैं इसे नहीं मानता। और जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये लोग सांवले रंग के हैं और मैंने इनके लिए ये photography सेशन किया था। अब आप देख सकते हैं कि रंग से खूबसूरती को नहीं पहचाना जाता, खूबसूरत दोनों रंग है। तो दोस्तों, कभी भी ये अपने दिमाग में मत लाएं कि गोरा रंग खूबसूरत होता है और सांवला रंग बदसूरत होता है। दोनों ही रंग परमेश्वर के दिए हुए हैं, तो हमें इन दोनों रंगों का रिस्पेक्ट करना है। तो आज मैं आपको एक बहुत महत्वपूर्ण बात बताने लगा हूं जो कि शायद आपको किसी ने नहीं बताई होगी। आप कितना भी यूट्यूब पे सर्च करें, आपको इसके ऊपर ट्यूटोरियल या वीडियो नहीं मिलेगी कि सांवले रंग के लोगों को कैसे फोटोग्राफ किया जाता है। ये बहुत मुश्किल है, इसलिए लोग इसके ऊपर कम बोलते हैं। और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तब हो जाती है जब हमारे पास एक साथी गोरा है, दूसरा साथी सांवला है। उन दोनों को सामने रख के आप फोटोग्राफ कैसे खींचेंगे, क्योंकि आपकी आंखें अपने आप गोरे रंग के व्यक्ति के ऊपर आकर्षित हो जाएंगी। मैं इसके बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा। दोस्तों, याद रखिए नियम संख्या पाँच, जो कि सांवले लोगों का फोटोग्राफ लेते वक्त आपको याद रखना है कि आपको सबसे ज़्यादा लाइट अपने सब्जेक्ट के ऊपर डालनी है, यानी कि सांवले रंग के व्यक्ति के ऊपर आपको ज़्यादा लाइट डालनी है। सांवले रंग के व्यक्ति के फोटोग्राफ खींचने के दो ही तरीके हैं। सबसे पहला ट्रेडिशनल तरीका, उसके ऊपर इतना मेकअप थोप दो कि पता ना रहे कि वो गोरा है या काला है। मैं इसे बिल्कुल नापसंद करता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपकी जो असली स्किन टोन है वो निखर के बाहर आए। तो मैं मेकअप के तो बिल्कुल खिलाफ हूँ। हाँ, लाइट मेकअप आप कर सकते हैं, लेकिन मेकअप से यदि आप स्किन का कलर चेंज कर रहे हैं तो आप एक अच्छे फोटोग्राफर नहीं हैं। और दूसरा तरीका है, आप सांवले रंग के व्यक्ति की बैकग्राउंड को डार्क कर दें।
जी हाँ, ये बहुत बड़ा ट्रिक है, इसे समझिए। यदि आपके सामने सांवले रंग का व्यक्ति खड़ा है और आपको उसको फोटोग्राफ करना है, तो आप यदि उसको लाइट नहीं कर सकते, यदि उसके ऊपर ज़्यादा लाइट नहीं डाल सकते, तो आप उसकी बैकग्राउंड को डार्क कर दीजिए। उदाहरण के लिए आप अपने सब्जेक्ट को, जो कि सांवले रंग का है, ऐसी बैकग्राउंड में ले जाएं जो कि उससे ज़्यादा डार्क है, जैसे कि डार्क दरवाजे हुए, कोई डीप स्पेस हुई जो कि पीछे तक ब्लैक है, जैसे कि कोई चॉकलेट रंग का डोर है या काले रंग का गेट है। आप अपने सब्जेक्ट को उसके सामने खड़ा कर दीजिए और आपको यह जानकर बड़ी हैरानी होगी कि वो एकदम निखर के सामने आएगा, क्योंकि इसके चारों तरफ का रंग उससे भी ज़्यादा डार्क है, उससे भी ज़्यादा गहरा है, जैसा कि आप इस फोटोग्राफ में देख रहे हैं। जी हाँ, ये सारे मॉडल सांवले रंग के हैं और मैंने इनको फोटोग्राफ किया है। मेरे साथ आप भी इस बात को मानेंगे कि सचमुच सांवले रंग के लोग बहुत ही खूबसूरत होते हैं। अब आगे चलते हैं कि यदि आपके पास ऐसा कपल है, ऐसे हस्बैंड वाइफ है, ऐसा गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड है, यानी कि ऐसे जोड़े जिनमें से एक का रंग सांवला है, दूसरे का रंग गोरा है, उनको फोटोग्राफ कैसे करें? उसका एक सबसे आसान तरीका ये है कि आप गोरे रंग के व्यक्ति को वाइट बैकग्राउंड, लाइट बैकग्राउंड पे लाएं और जो सांवले रंग का व्यक्ति है उसे आप डार्क बैकग्राउंड में लेकर आए, जैसा कि आप इस फोटोग्राफ में देख रहे हैं। ये है पवन और संदीप। जी हाँ, इन दोनों को मैंने पोज करने के लिए कहा। दोस्तों, मैंने जानबूझकर पवन को वाइट बैकग्राउंड में रहने के लिए कहा क्योंकि उसका रंग गोरा है, और संदीप जो कि सांवले रंग की है, मैंने उसको डार्क बैकग्राउंड के आगे रखा है। तो आप देख सकते हैं कि आपका ध्यान दोनों की तरफ जा रहा है, ना कि एक की तरफ। ऐसे लोग जिनमें से एक सांवले रंग का हो और दूसरा गोरा हो, उसकी फोटोग्राफ खींचने के लिए आपको गोरे रंग के व्यक्ति के पीछे की बैकग्राउंड लाइट रखनी है और जो सांवले रंग का व्यक्ति है उसके पीछे की बैकग्राउंड डार्क रखनी है। मुझे पूरा यकीन है कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। हमारा अगले हफ्ता का वीडियो है रूल ऑफ द थर्ड्स. जी हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, उसे देखना ना भूलिए। और तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.